फूलों की लाशों में ताजगी चाहता है, आदमी चूतिया है, कुछ भी चाहता है।
तो फिर आज हम बात करेंगे मियाँ दीदी की तरह एक फेमस Pennystock के रिगार्डिंग, जो स्टॉक अभी लोगों के बीच में थोड़ा बहुत पॉपुलर है। स्टॉक का नाम है FCS Software Limited। इससे आपको पता चल चुका होगा कि जो कंपनी है वो सॉफ्टवेयर के रिलेटेड ही काम कर रहा है। फिर ये सॉफ्टवेयर के रिलेटेड क्या काम कर रहा है, ये एआई में भी काम करते हैं, मतलब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वहाँ पर भी काम करता है, कंसल्टेंसी सर्विस भी प्रोवाइड करता है, आईटी सर्विस भी प्रोवाइड करता है, ब्ला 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 लौड़ा लहसुन हर तरह के काम करता है। आपका जो बिजनेस है उसको इम्प्रूव करने के लिए वहाँ पर भी आपको ये कंसल्टेंसी प्रोवाइड करता है। मतलब ये आपको चारों ओर से मदद करता है आपकी बिजनेस ग्रो करने के लिए और ख़ुद का भी बिजनेस ग्रो करने के लिए। लेकिन जिस तरह से हिलाने को सेक्स नहीं बोल सकते, उसी तरह से बिना प्रॉफिट के किसी भी कंपनी को अच्छा या बुरा हम नहीं बता सकते, क्योंकि कंपनी कैसा है वो उसका बैलेंस शीट, उसका फंडामेंटल्स वो देखने के बाद हम जान सकते। और यूं ही हम किसी कंपनी को अच्छा बुरा लौड़ा लहसुन कभी नहीं बता सकते। कभी भी बस फिगर देख के लड़की मत पसंद करना और कभी भी बस छोटा मोटा इन्फॉर्मेशन लेके किसी भी स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट मत करना, क्योंकि बाद में मरवाओगे ही तुम। इतना खर्चा करेगी कि लड़की तुम्हारी तो गांडी फट जाएगा। अभी हम चलते थोड़ा बहुत ये जो FCS Software Solution Limited है उसके रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देखने के लिए कि कंपनी कैसा है, काम कैसा करती है, कितना का मार्केट कैप है, कितना प्रॉफिट जनरेट करती है, उसको देखने के बाद हम कोशिश करेंगे कंपनी को अच्छा या बुरा बताने के लिए। कंपनी का जो मार्केट कैप है लगभग 1120 करोड़ का, करंट प्राइस है 6.55, जो कि बुक वैल्यू से लगभग 6 गुना ज़्यादा पर ट्रेड कर रहा है। मतलब कंपनी अभी बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यू है, ऐसा भी आप बता सकते हैं, क्योंकि एक छोटा सा कंपनी है जिसका आर ओ सी आर ओ ई बिल्कुल कुछ भी नहीं है, लेकिन उसके अलावा उसका जो करंट प्राइस है उसका बुक वैल्यू से बहुत ही ऊपर चल रहा है। आमतौर पर लोग आपको ये बताते हैं कि कंपनी जो है लाखों देश में काम करता है वगैरह वगैरह, लौड़ा लहसुन इसका इस देश में ये व्यापार है, उस देश में वो व्यापार है, लेकिन व्यापार कितना है, वो कमा रहा है कितना, वो अभी हमको पता चल जाएगा इसका P and L profit and loss statement देखने के बाद। ओ भाई, इसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखने के बाद तो मुझे कंपनी बिल्कुल ही पसंद नहीं आ रहा है, क्योंकि ज़िंदगी भर में कभी भी इसने अपना प्रॉफिट नहीं देखा है। मतलब एल फॉर लौड़ा नहीं, इसके लिए एल फॉर लॉस ही है। लेकिन इसके लिए एक अच्छी बात यह है कि जो कंपनी है इसका जो लॉस है वो थोड़ा बहुत कम हुआ है। मतलब जो लॉस मेकिंग कंपनी से एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी के ओर तो ये कदम बढ़ा रहा है, लेकिन फिर भी ये जो कंपनी है एक लॉस मेकिंग कंपनी ही है। अगर आप लोग इस कंपनी के अंदर निवेश करने के लिए कोशिश कर रहे हो तो फिर आप कृपया ये जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है इसको हमेशा ध्यान में रखना, क्योंकि अगर आप देखोगे क्वार्टर दर क्वार्टर तब भी ये लॉस में है, अगर आप इसको साल दर साल देखते हो, मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखते हो, तब भी जो ये कंपनी है आपको लॉस में ही देखने को मिलेगा। लेकिन पहले जो लॉस था वो बहुत बड़े बड़े लॉस हो रहे थे, अभी लॉस जो है वो कम हुआ है, लेकिन फिर भी कंपनी जो है एक लॉस मेकिंग कंपनी है। इसको कभी भी दिमाग से मत निकालना, क्योंकि बाजार में ऐसे और भी पेनी शेयर है जिसके अंदर आप निवेश कर सकते हो जो प्रॉफिटेबल भी है और उनके पास कर्जा भी नहीं है, समझ पा रहे हो ना। लेकिन इस कंपनी के अंदर लगभग 24 करोड़ का कर्जा भी है, तो फिर वो चलेगा। कर्जा छोटा मोटा है लेकिन कर्जे के हिसाब से वो प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे, इसलिए ये जो बात है ये डेंजरस है। लेकिन फिर भी रिजर्व जो है वो बढ़ा है, कर्जा 1 करोड़ भी हो वो कम हुआ है, तो फिर वो कंपनी के लिए एक पॉजिटिव साइन था। लेकिन अगर आप इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखते हो तो इस बाबा सिर का पूरा रायता आपको समझ आ जाएगा, क्योंकि 20% जो शेयर है वो भी प्रमोटर के पास नहीं है, क्योंकि प्रमोटर के पास सिर्फ और सिर्फ उन्नीस पॉइंट पैंसठ परसेंट, मतलब 19.65% का जो शेयर है वो प्रमोटर होल्ड करती है। बाकी का सारा का सारा जो स्टेक है वो हमारी पब्लिक होल्ड करती है। और जिस तरह से आप सभी को पता है पब्लिक तो होती है ना। अभी से तो मैं क्लियर कट बता सकता हूँ, ये जो कंपनी है इसके अंदर जो ऑपरेटर्स है उनका बहुत ही गंदा वाला खेल चल रहा होगा। बस इसी चीज़ को समझने के लिए चलते हैं इसके चार्ट पैटर्न के ऊपर। आज के दिन पर लगभग 4.80 का सर्किट, लेकिन अगर आप देखोगे इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न के अंदर कुछ भी नहीं, कहीं पर ऊपर कहीं पर नीचे, ऊपर नीचे, बेबी स्लोली, इसी तरह का हालत है इसका। प्रॉफिट बिल्कुल 1 रुपया के भी नहीं, लेकिन फिर भी स्टॉक जो है वो रॉकेट बना हुआ है, मतलब रॉकेट की तरह भाग रहा है स्टॉक। हाँ, सभी लोग यही बताएंगे तो प्रॉफिट मिल रहा है तो फिर आपको क्या दिक्कत हो रहा है भाई, प्रॉफिट मिल रहा है, लेकिन अगर आप इसको बेच ही नहीं पाओगे तो प्रॉफिट कमाओगे कैसे? क्योंकि अगर आपका अपर सर्किट में पैसा बनना है, बाद में जब उसके अंदर लोअर सर्किट आ जाएगा तब आपके पास कोई मौका ही नहीं रहेगा इसको बेचने के लिए, क्योंकि अगर सर्किट पर सर्किट ही अगर स्टॉक के अंदर लगेगा तो आप इसको बेचोगे कि कब, खरीदोगे कब, वो भी समझना ज़रूरी है ना। इसलिए आप कृपया अपने हिसाब से अपने ध्यान से स्टॉक को संभालें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, मजे कीजिए।